तो स्वागत है आपका मेरी चैनल था एक्सप्लोरर फ्राम जी एंड के भाई साब सुभा के साड़े साथ हो चुके हैं और मैं जद रसल आज वीडियो लेट बना रहा हूं क्योंकि थोड़ा काम देने कर रहा था सुभा से तो अभी मैं जा रहा हूं गास काटने क्यूंकि इ लिए दूद्द लेके मातरी राम रामलाव क्या लओं तो दोस्त दूद्द पी लेते फिर इसके बार में जा रहा हूं गास काटने तो चलते हैं याग तो गाईस यह हो रहा है हमारे लिए पैकिंग इतने सारे प्याज घरिया रहे हैं और यह रहा हमारा लसुन एक दो दो तो गाइस अब भी आ चुके हम स्टोर रूम के अंदर है हमारा स्टोर रूम में यहां पे हमने थोड़ा बहुत अनाज बगएरा और थोड़ा बहुत समान स्टोर करके रखा होता है यहां अश्मती चावल जो हमारे गरे के एक साल के खाने का स्टाउक है कि आए खुष्भूबो एक रही है खुष्भ आरी एक दम से चावलों की तो कितने चावल चीए तरह को आदे हम तीन मेने के लिए जा रहे है तीन मिने के तो लगी जाएगा हां हां तो कल बोल रहे है इस्तीं कवांटल तो मै इसी बुल जो इस साल के हमारे चावल ने यह पर दोस्तों दस वज के पचीस मिनिट हो चुके आप देख पारे होंगे यहां पर हमारी पैकिंग अभी चली हुए एक बैग हमने बहुत बड़ा ट्रेकिंग बैग है यह पूरा फिल किया हुआ यह चुरूती के दो हैं यह कपड़े हम घर पे रखके जाएंगे और बाहर दिखाओं आपको यह पूरा बैक पूल है यह चावल का है और यह यह भी बैक कपड़ों का है यह हमारे शूज बगहरा है और इसमें हमारी थोड़ी बड़ी बरतन बरतन जो होते हैं वो रहेंगे यह पर आज हो गया तो उन डबों में भी थोड़ा सा मराशन फिल करेंगे अभी टेंट बगहरा मैंने गाड़ी में रख दी हैं स्लिपिंग बैग मैट्रेस तो बाकि भी देखते हैं क्या क्या और तो दोस्तों पैकिंग करते करते पता नहीं चला कि कब 11 बज गए और यहा पैकिंग बस चूड़ा ही डालना हाथ में वाकि पूरा सब कुछ पैकिंग है ड़ी चलो खालेते पर निकल दे हैं इस बूज़ेसे चलो फिल खाते हैं तो लोग जी स्पैकिंग बैकिंग करने के बाद अभी टाइम हो चुका है दो बजने का क्योंकि हम अभी तक निकले न विए मिल्के हिम निकलेंगे और यहां पर खेन खाना था भान आ जो का यह यह एकिशा गर्स म Васन यहां आ Самar श्रृती नहीं को देखने, आर आयर कैमिंग पर भी है देखे को सिह नहीं नहां दाना हो, है तो श्रूत को जाना की सॉत्हों है। तो दोस्तों टाइम हो चुका है डाई बजने का और हमारी त्यारी हो चुकी है मैं आपको दिखा दूँगी गाड़ी में हमने क्या-क्या डाला है बहुत सारा समान हम कैरी कर रें इस वार पूरा मतलब जो समान होता है यह बाल्टी पूरी बरी होई है चोटे मोठे समान बरतन खाने पीने का रहने का कोई चीज की कमी दो नहीं है इस बार हम दो लोग है ना इसलिए जादा समान लोड हुआ है वरना हमेशे अकेले जाते हैं तो एक जने के साफ से बिल्कुल तो यहां पर यहां पर शुरूती का शामान है यह इस पर हमारे प्याज ब्याज दो अमने ट्रेकिंग बैग पूरे फूल करके रखे हुएं यह और दो तिन तक ही है तो पूरा समान हम लेके जा रहे हैं चार्जर चार्जर की बात करें तो यहां हमारे ब्रेश बगारा रहेंगे और यहां पर हमारे चार्जर पावर बैंक यह सारा कुछ नोट्बुक इसने रख लिए अधार का है तो उसको संबाल के रखना तो खीक है शहां आशता सद्वत है क्षा की मामी पाप जी जा रहे हैं हम लोग बापा-मेरे-कषान वें सुना और टीवी ब देखना आप सो् Ciao थिए- exactement merry- desea आप जा रहे हैं हम लोग जा रहें है यह देखो पीसे शूप किया दर्बाजी गए लेल में खाले कर दिती गाए ले यह हमें देख भार कर दो अच्छा कर दोख कर दो ठीक है जी सब को बाई बाई अब हम लोग फूंधान करना ठीक है आँज सब्सक्राइब अब बाई अब यह थीद्या अब आण और लोग कोंफान करना थीक है यह थीक है डिया रखना तो यह जो आपको अगली वार ना हम बी ले चलिए आपको गाड़ी वालेंगे फिर हम चारों करेंगे मैं अम्मी और अप ठीक है तो अभी हम लोग घट से निकल चुके हैं मन तो बिल्कुल भी नहीं है बहुत जादा दिल उदास हो रहा है हम दोनों का ना पर क्या करें वीडियो के तो जाना पड़ेगा ना ऐसे काम भी नहीं चलेगा आप लोगों को नहीं नहीं वीडियो भी दिखाने होईंगे इस वज हम इतने भी जादा दूर नहीं है जब भी ममी वापा हमको फोन करेंगे हम लोग घर पर आ जाएंगे मैंने बोल दिया है बाई को भी ममी को कुछ प्रॉप्लम होगे जैसे होस्पिटल गयारा ले जाना है तो हमारे पास दूसरी गाड़ी भी है वीजे भीया है मेरे बो ले ममी ने बोला बेटा जाओ कोई बात नहीं अगर इन इन केस कुछ होता है ममी जदा बीमार हो जाती है जपूश भी हो जाता है तो हम इस ट्रिप को बीच में छोड़के बाई घर आ जाएंगे यह मापको पहले बता रहे हैं पापा और ममी बहुत रहे थे बाई भी सारे नर इतना हमको इस काविल बना देंगा हमने माबाब को साथ में ट्रैवल करा है तो चलिए फी चलते हैं तो गाइस अभी जो है ना हमारे अमर्नात वाले जो पेपर से उनको लेकर जा रहे हैं पी एन बी बैंक में जो है कुछ रजिस्ट्रेशन वगएरा करवाने के लिए जाएंगे तो मैं तब अंदर जाओंगी भार जहां पर बहुत साथा गर्मी है इस वज़से मैं अंदर नहीं गई हूं और गाड़ी का भी पूरा लॉक वाक करके आने की वज़े से उन्होंने का तो गाड़ी में बैट अगर तो बुलाएंगे तो हम फिर मैं चली लोग जाएंगे सिदा पठान को हम लोग को जो एक गाड़ी का जैक पी लेना है और थोड़े टायर वगयरा भी चेंज कराने अपनी जो है गुर्खा के अभी जो है कागच वापस लेकर आया है पता नहीं क्या हो गया क्या हो गया तो क्या बोल रहा है फिर कोई किसी और जगा नहीं हो सकता फिर यह पता कर लें नहीं अच्छा यह बैंक बाले रहे यह नहीं भी ओधर टाइम हो गया चुट्टी का इनका इस वेशे काम नहीं करना चाहते तो दोस्तों पहुंच चुके हम जम्मू कश्मीर और पंजाब के बोर्टर पे जस्त अभी है हम जेंड के में और यहां पेहाजी लबाने थोड़ा से एक साइड पे तो अभी हम जिस मार्केट में यहां पर राम लड़ू बहुत मश्यूर है यहां पर देख पा रहे होंगी यह पूरी की पूरी दुकाने राम लड़ू बिक रहे हैं यहां पर और हमारे जमू में इसको बोलते है पल्ले है ना डोगरी में इसको पल्ले बोला जाता है तो शुरूती के यह एक पल्ले लेने के लिए बैसे हम खाना खा किया है तो बोल रही मेरे को मैं पुछा खाएगी तो बोल रही खा लेते है थोड़े दो दो करना आजाओ कि आजाओ कि अधाइगा पाया को हिंदी समझ ही नहीं आ रही थी तो गाइस फाइनली हम लोगों ने जो एग अगे को बाइक कर दिया है और यहां पर हम लोगों ने पंचाब में एंट्री कर दिया पठान कोट साइड और यहां पर यहीं डैम का पानी है तो गई सीधा पठान कोट में हमने एंट्री करके हमने अपनी काम करवाने के लिए गाड़ी लगा दिया है यहां पर गैरेज में क्या करवाना है लाइन मेंट आफ गर्का गाड़ी तो दोस्तों बहुत दिन हो गए थे गाड़ी के अलाइन्मेंट वगरा नहीं करवाई तो वाज में आ चुका हूँ यहां पठान कोट में अर्मी रिटायर है उन्दे वेबाई जी मेरी गाड़ी के लाइन्मेंट करते इनके बाद जो बंदे बहुत परफेशनल है तो गाड़ी में ने यहां लगा दिया अभी यह लाइन्मेंट करेंगे इसकी फिर हम यहांसे निक तो दोस्तों आज उकाव में बंटी कार स्कैनर पठान कोट में तो गाइस यहां पर ना इन्होंने जैक ले लिया है और हमारे गाड़ी का हौन भी डल चुका है यह लिए हमने पांच टन का जैक पांच टन गाड़ी उठा सकते हमें इससे हमारी कितने टन की है हमारी तीन टन की है बट अभी एक तन समझे चार टन तो है यह आच्छा चलें फिर जी बिल्कुल चलें जी अभी सारो समान हमने ले लिया है अब किसार की साइड ठाना है अभी हम इंट्रेवेट करेंगे हिमाचल परदेश में लें जो काम था हमारा जैक का जैक में ले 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 लिए और हॉर्ण का था और हमारे फॉर्ण स्टेरिंग भी जोगा थोड़ी सी दिक्कत करें थे उसमें हमने स्टेरिंग ऑल डाल के उसको भी ठीक कर लिया है इसलिए कर रही है वाक्ति कोई दिक्कत नहीं है काँ पे आगे हम लोग अभी जिस पुल पर हम खड़े है इधर पंजाब है उसाड ही माचल है तो यह सामने कौन थी डिस्टिक कहां पर पढ़ती है अच्छा मतले जानी कि यह माचल और पंजाब का बॉर्डर है हाना सिंपली बोला चाहे तो तो गाइस अभी हम लोगों ने पंजाब और हिमाचल के बॉर्डर पे एंट्री कर ली है मैं फिर्स्टाइम हिमाचल में एंट्री करने ज चोड़ दिया इसके आगे हमारे आगे भी हमाचल है कि इसके इनको प्रॉस करके एक चोटा सा बेर आएगा जहां पर हमें इंट्री देनी पड़ेगी बना सब को देनी पढ़ती है इसके बाद इतनी जो लेंगे यह जो एंट्रिफीस लिंगे तो अभी यह कुछ टेक्स है, टोल टेक्स हिमाचल में आप कहीं से भी इस्टेर टेक्स, अच्छा तो सोर बिलिया है, यह बता रहे हैं, पहले ही सत्तर रुपे ले देते थे, पहले यह तीस रुपे लेते हैं, य हम लोगों ने यहां से थोड़ी सी सब्जियां लिया अभी के लिए और थोड़ी सुबा के लिए हैं बस सब्जी लेगे फिर हम लोग देखते हैं कई पर नाहीट से के लिए कोई जगा देखते हैं अच्छी सी लोकेशन वगईरा फिर हम लोग वहाँ पर रुक के खाना वगईरा खाएंगे और यहां पर रात के खाने के लिए हमने दही भी ले लिए और धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर भी ले लिए वैसे तो हम लोग घर से लेकर आए थे हैं तो दिल्ली वाला नहीं चलेगा वही क्या नहीं चलेगा दोस्तों आप लोग जो है हमारे पहाड़ी पहाड़ देख सकते हैं आप लोगों को दिख रहा होगा इतने क्लोमीटर है मैंना बहुत साथ एक्साइडिड उसे से में क्या बोले जा रही हूँ मैं अब समझने आरा मैं व्लॉगिंग करूँ यह मैं व्यू को देखू सामने से तो गाइस यहां पर जो है पाइंटरी शुरू हो चुके हैं और मौसम इतना साथ आप चेंड़ा इतनी हवाय है लगी नीज आएगी हम लोग मैंने में यहां पर आया है मलब तकर ब्लॉप यहां हुआ है जल्ली से टेंट लगाओ कि प्यारी हवाय चल रही है भार बस अभी हमने यहां से दस किलोमेटर आगे जाना वाह एक बहुत प्यारी बोले नात का मंदिय है जिसका नामें त्रिलोकी नात एक्दम हाईवे टच है वहीं पे आज हमारा स्टे है वहीं हम खाना बनाएंगे खाएंगे सो जाएंगे वहां से नहां के मंदिर बोले नात के दर्शन करके बाबाजी के फिर आगे की यात्रा शुरू करेंगे जैब होले नात तो गाइस अभी हम प जे रेंज है जी दरम शाला से उपर मेकलोड गंज त्रियूंड टॉप का एरिया है यह यहां भी ट्रैक है तो फाल तो हम वहां नहीं जाएंगे हम तो ऑंदी वहीं रहेंगे क्योंकि इसके लिए बहुत उपर चड़ना पड़ता है दोस्तों तो दोस्तों फाइनली हम पह कहीं कैम्पिंग करने वाले हैं क्योंकि यहां पर पानी वी चलता हुआ आपको नजर आ रहा होगा और सुबर नहां भी लेंगे बढ़िया से फ्रेश फ्रेश होके फिर निकलेंगे यहां से और यहां पर त्रिलोकी नाथ बोले नाथ जी का बहुत तगड़ा मंदीर है सु तो क्या बोलरे बरतन तो चलता हुआ एक्दम पानी शाफ साफ पानी साफ पानी तो काई तुगाइज अब अंधेरा होने वाला इससे पहले अंधेरा हो जाए हम कर लेते कैम फिर देखते आगे क्याप लेन है बैप पीने का पानी का सोर्स हमें पता करना पड़ेगा कि पी तोड़ा सा मड़ी है पीनी सकते इसको उपर से लाना पड़ेगा उसकते हैं है वागी तामों में यूज कर देखा थे मंदी रहना है वहाँ पर देखा हुआ थंडा पीने का पानी वहीं चलते है फिर हाँ वही मंदीर है ठीक है तो दोस्तो रात के आठ के हैं यहां हम थोड़ा सा अतर लगा दिया है शुरुति ने यहां पर और मैंने प्याज टमाठरों बिंडी काड़ दी यह यहां पर हमारी सब्सक्रेश में रही है यहां हमारी गाड़ी लगी और यह हमारा टेंट लगा हुआ है तो दोस्तों अभी खाड़ा बिरा बना लेते हैं इसके बाद मिलते आप से अधिर लगाया यह हमारे घर का गी और यह हमारा अंदि लिया था तो शुती कैसा लग रहा है यह एक रिबर चल दी जैसे के आपको पता है यहां पर बोले नाथ का मंदर तिरलोकी नाथ का कोई टेंशन नहीं है यहां विहारी बाबू रहते हैं ऊपर विचारे लिवर वाले तो नोटो बोले भैया कोई दिक्कत नहीं है तो ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना काफी मिलते का लिए नई वीडियो साथ तब के लिए बाबाई टे केर